Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बताऊंगी बालों का गिरना और झड़ना रोकने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। पहला उपाय है कैबेज यानी बंद गोभी। आप बंद गोभी को अच्छे से धो लीजिए और उसे काट कर मिक्सी में पीस लीजिए, इसका पेस्ट बना लीजिए। अब इस पेस्ट को आप कपड़े से छान लीजिए। अब इस छने हुए बंद गोभी के जूस को आप अपने बालों की जड़ों में और बालों में लगाइए और पाँच से दस मिनट तक अच्छे से मसाज कीजिए। फिर दो घंटे के बाद हर्बल शैम्पू से अपने बालों को धो दीजिए। हफ्ते में तीन बार इस उपाय को कीजिए, आपके बाल गिरना बंद हो जाएंगे। अगला उपाय इस प्रकार है, एक कप दही में एक चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच नमक मिला लीजिए। अब इस मिश्रण को बालों और बालों की जड़ों में लगाइए और एक घंटे के बाद बालों को हर्बल शैम्पू से धो दीजिए। इस उपाय को करने से भी बाल गिरना बंद होते हैं और नए बाल बहुत जल्दी उगने लगते हैं। अरंडी के तेल में यानी कैस्टर ऑयल में एक चम्मच हल्दी मिलाकर उबाल लें और फिर छान लें। अब इस तेल में कपूर मिला लें और इसे बालों में लगाएं। इससे भी बाल गिरना रुकते हैं और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। एलम यानी फिटकरी को पानी में घोल लीजिए। अब इस फिटकरी वाले पानी को बालों की जड़ों में लगाएं। हफ्ते में तीन चार बार इस उपाय को यूज कीजिए, बहुत फायदा होगा। इसके अलावा चुकंदर के पत्तों के रस में हल्दी पाउडर मिलाकर बालों में लगाने से भी बालों का गिरना रुकता है। नेक्स्ट रेमेडी इस प्रकार है, दो चम्मच जैतून के तेल में एक चम्मच दालचीनी पाउडर और एक चम्मच शहद मिलाएं और इससे बालों की मालिश करें। दो घंटे के बाद हर्बल शैम्पू से बालों को धो दें। हफ्ते में तीन चार बार इस उपाय को यूज कीजिए, बालों का गिरना रुक जाएगा। तो ये थे बालों का गिरना और झड़ना रोकने के कुछ आसान से घरेलू टिप्स और उपाय। आप इनमें से एक या दो रेमेडीज अपनी सुविधा अनुसार चुन सकते हैं और यूज कर सकते हैं। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay healthy, always be happy and take good care of yourself. Thank you for watching my video. Bye.